So hello friend, welcome back to our new video. आइए जानते हैं कि 2000 रुपए के नोट के बाद 1000 रुपए के नोट पर RBI governor ने अभी अभी क्या बड़ा फैसला ले लिया है। नया बयान जारी हुआ है RBI governor की तरफ से। 1000 रुपए के नोट को लेकर अब तक की सबसे बड़ी जानकारी है। आपको पता ही होगा कि पाँच सौ रुपए और एक हज़ार रुपए बंद हो चुका है और उसके बाद दो हज़ार रुपए का नोट भी बंद हो चुका है। लेकिन दो हज़ार रुपये के नोट बंद होने के बाद अब जारी हो सकेंगे एक हज़ार के नए नोट। ऐसे में आरबीआई ने अपने नए नियम, नए निर्देश क्या जारी किए हैं, इसके बारे में आप जान लीजिए। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने स्वच्छ नोट नीति के तहत दो हज़ार रुपये के नोट को भी बंद कर दिया है। आप तीस सितंबर तक जाके बैंक में जमा कर पाएंगे, लेकिन इससे पहले आप ये जान लीजिए कि दो हज़ार रुपये का नोट इस जून महीने में आप बारह दिनों तक जमा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जून महीने में बारह दिनों तक बैंक बंद रहेगा। ये कुछ संडे और सेकंड सैटरडे, फोर्थ सैटरडे की वजह से है और कुछ त्यौहार वगैरह भी पड़ रहा है। ऐसे में बारह दिनों तक तो आप दो हज़ार रुपये का नोट नहीं जमा कर पाएंगे। तो अगर आपके पास है तो आप अभी भी समय है, जाकर जल्दी जल्दी जमा कर दें। एक दिन में दस नोट यानी कुल बीस हज़ार रुपये जमा आप कर पाएंगे। लेकिन सरकार एक हज़ार रुपये के नए नोट जारी करेगा या नहीं, इस पर क्या निर्णय हुआ है आरबीआई की ओर से, आइए इसको जानते हैं। अब जब देश में धीरे धीरे बैंकों से दो हज़ार रुपए के नोट को वापस लेने का काम शुरू हो गया है, तो ऐसे में इस बात की चर्चा है और जनता की भी यही डिमांड है। ज्यादातर लोग यही कॉमेंट कर रहे हैं कि एक हज़ार रुपए का नोट वापस आना चाहिए। ऐसे में आरबीआई ने क्या सोशल मीडिया पर जानकारी दी है, आइए इसको जानते हैं। अधिकांश लोगों का कहना है कि केंद्र सरकार दो हज़ार रुपए का नोट अब बंद कर दी है, तो एक हज़ार रुपए का नया नोट आएगा, चाहे वो दो हज़ार पच्चीस तक आए चाहे दो हज़ार चौबीस तक आए। लेकिन इन खबर को लेकर RBI governor Shakti Kant das ने एक बड़ी जानकारी दी है। जानिए RBI governor ने क्या कहा है। आपको बता दें, इस सवाल के जवाब पे RBI governor ने कहा, फिलहाल एक हजार रुपए के नोट का जो नया नोट आने वाला है इस पर कोई प्रस्ताव नहीं है, यह सिर्फ एक अफवाह है। यानी उनका कहना है कि यह सिर्फ एक अफवाह है, कोई भी सच्चाई नहीं है। दो हजार रुपए का नोट बंद है और भारतीय मुद्रा में पांच सौ रुपए का नोट ही सबसे बड़ी मुद्रा कहलाएगा। आपके पास चार महीने का समय है, जाके दो हजार रुपए का नोट जमा करें। सो दोस्तों, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अब पांच सौ रुपए का नोट अगर सबसे बड़ी मुद्रा होगा तो बड़े से बड़े जो कारोबार होते हैं उसमें आयात निर्यात में अधिकांश ज़्यादा रुपए लगते हैं, तो इस तरह के देन लेन में काफ़ी ज़्यादा समस्या आएगी, इसलिए बड़ा नोट भी भारतीय मुद्रा में होना चाहिए। तो फिलहाल आपको बता दें, विदेशों में सिर्फ सौ रुपए सबसे बड़ी मुद्रा है। अधिकांश ऐसे देश हैं जहां पर सबसे बड़ी मुद्रा सौ रुपए है। तो भारत में देश की सबसे बड़ा नोट जो है वो पाँच सौ रुपए का नोट होगा, फिर भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो एक हज़ार रुपए का नया नोट अभी आने पर कोई भी नियम नहीं जारी किया गया, ना कोई निर्देश आया है, लेकिन आरबीआई की तरफ से जल्द ही इस पर कोई निर्देश भी आ सकता है। अगर आएगा तो आपको अपडेट दिया जाएगा। दो हज़ार सोलह में पाँच सौ और एक हज़ार रुपए का नोट बंद हुआ था, तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि वही नोट फिर से आ जाएगा। तो ये भी गलत है। आपको सिर्फ पाँच सौ रुपए का जो नोट चल रहा है, जो स्क्रीन पर दिख रहा है, जो सौ की नोट दिख रही है, जो दो सौ की नोट दिख रही है, वही अब वैलिड है, वही अब भारतीय मुद्रा है। सो I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए अपडेट में। धन्यवाद।